हे गाइस, आप लोगों से मैं पूरा 11 दिन बाद मिल रही हूँ। पिछले कुछ दिन से बहुत ज़्यादा बिजी रही और सच बोलूँ तो यूट्यूब में वीडियो डालने का, यूट्यूब में वीडियो बनाने में मुझे कोई मोटिवेशन नहीं मिल रहा था। बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट फील कर रही थी और अचानक मेरा लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आ गया है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आ गया है। बिकॉज जिस घर पे मैं रहती हूँ वहाँ पे जो ऑनर है अचानक से फ़ोन करके बोल रहा है कि उसको ये घर परमानेंटली सेल करना है, उनकी बहन की शादी है तो उनको पैसे का नीड है। अब रातों रात मैं कहाँ से घर ढूंढूँ। सो बहुत ज़्यादा भागा दौड़ी हो रहा है, हर रोज़ कहीं ना कहीं घर देखने जा रही हूँ पर पसंद भी नहीं आ रहा है बिकॉज़ मैं मुस्लिम हूँ तो मुस्लिम को नहीं दे रहे हैं, या फिर बैचलर को नहीं दे रहे, या फिर डॉग है इसलिए नहीं दे रहे। बहुत ड्रामा हो रहा है। सो होप सो मुझे घर मिल जाए। और यूट्यूब में वीडियो बनाने का एकदम से दिल नहीं कर रहा, बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट फील हो रहा था। बट मेरे पास मैसेज आता है आयशा का। आयशा का जो मैसेज था उसने मुझे बहुत मोटिवेट किया। थैंक यू बाबू, मुझे इतना मोटिवेट करने के लिए। अगर तुम्हें वीडियो देख रही हो, बिकॉज उसने जो मेरा वीडियो था लिविंग एलोन वाला व्लॉग देख के अपने आप को मेरे से रिलेट कर पाई। और मैं आप लोगों से अलग थोड़ी ना हूँ, मैं वीडियो बना रही हूँ तो आप लोग देख रहे हो और आप लोगों के लाइफ में भी सेम सिचुएशन होता होगा, बट वो वीडियो नहीं बनाते हो तो किसी को पता नहीं चलता है। एंड मैं चाहती हूँ कि दस अगर कोई देख रहा है मेरा वीडियो, दस में से अगर कोई एक को फ़ायदा हो ना तो मेरा वीडियो का जो मेहनत होता है ना वो सफल हो जाए। सो वो मोटिवेशन मुझे मिला है और मैं और अच्छा अच्छा कंटेंट लेके आऊँगी ताकि आप लोगों को उससे फ़ायदा हो। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आयशा को मेरा वीडियो से मोटिवेशन मिला, वो अपने हेल्थ केयर, skin care हर एक चीज़ करती है। I am a morning person, कुछ भी हो मुझे सुबह जल्दी उठना होता है because I feel very productive, energetic. और सुबह सुबह जल्दी उठने के वजह से मेरा मॉर्निंग का जो रूटीन है मैं बहुत अच्छे से फॉलो कर पाती हूँ, अपने आप को टाइम दे पाती हूँ। मेरा हार्मोनल प्रॉब्लम के वजह से काफ़ी टाइम से मेरा मेडिसिन चल रहा था, जिसके वजह से मेरा वेट लॉस मैं नहीं कर पा रही थी। अब सारे मेडिसिन ऑफ हो गया है बिकॉज अब सब कुछ नॉर्मल है, तो अपना वेट लॉस जर्नी अब शुरू करने वाली हूँ और आप लोगों के साथ डाइट और workout दोनों ही SHARE करूँगी।
Yoga करने के बाद मैं विटामिन डी लेना कभी नहीं भूलती हूँ। 10 से 15 मिनट में विटामिन डी लेती हूँ सनलाइट में रह के, बिकॉज़ बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है हमारे हेल्थ के लिए और स्किन के लिए भी। बहुत सारे बीमारी भी नहीं होता है। एंड सुबह सुबह जब आप सनलाइट लेते हो तो एक चीज़ मैं बता दूँ, इससे आप टैन नहीं होंगे। सुबह का जो 8 बजे तक अगर आप सनलाइट आपके बॉडी आता है तो टैन नहीं होता है। 8 बजे के बाद जब आप सनलाइट में जाते हो तो टैन होना शुरू हो जाता है। एंड 11 से लेके दोपहर के 3 बजे तक आप जब बाहर जाओगे उस टाइम ज़्यादा टैन होने का चांस रहता है। एंड मॉर्निंग पे जब आप सनलाइट लेते हो उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है आपके स्किन हेल्थ के लिए। तो कोशिश करना कि सुबह के जो सनलाइट है उसको आप ज़रूर लो। मेरे पास कुछ कमेंट ऐसा रिसीव हुआ है कि 9 टू 5 जॉब करते हैं, कैसे सब कुछ मेंटेन करें, क्यों नहीं कर सकते हो? 24/7 जॉब नहीं करते हो, 9 टू 5 जॉब करते हो। मैं भी काम करती हूँ तो मैं कैसे मेंटेन करती हूँ, क्योंकि आप अगर अपने टाइम को सही इस्तेमाल करोगे तो आप हर एक चीज़ को फॉलो कर सकते हो। और रात भर अगर फ़ोन को स्क्रॉल करोगे तो आप कुछ नहीं कर सकते हो। आपके हाथ पे है कि आप कौन सा टाइम पे क्या करोगे। आप काम भी कर सकते हो और अपने आप को भी टेक केयर कर सकते हो, डिपेंड करता है आपके ऊपर। इतनी ज़्यादा बिजी शेड्यूल के वजह से मैं रोज़ सोचती हूँ कि आज तो मैं बेडशीट चेंज करूँगी, पर रोज़ कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि चेंज हो ही नहीं पाता है। तो सोचा आज तो मैं कर ही लेती हूँ। और मैंने एक न्यू बेडशीट भी लिया है अमेज़न से, जो इलास्टिक वाला होता है, जिससे बहुत अच्छे से बेड सेट रहता है और अच्छा भी रहता है। तो मैंने किंग साइज का मैंने ऑर्डर दिया था, तो ये आ गया है और ये बहुत मुझे अच्छा लगा है और ये मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ, तो आई होप ये अच्छे से फिटिंग हो जाए। और ये जो चद्दर है तब से ठीक ही नहीं हो रहा है यार, मैं तो पूरा थक गई हूँ और ये फिट ही नहीं हो रहा है। सो ये जो साइज है शायद मैंने गलत मंगवा लिया है, पर इससे बड़ा साइज का कुछ था ही नहीं, ये किंग साइज था, बट शायद इसमें फिट नहीं होगा क्योंकि ये जो पूरा जो बेड है ना बहुत ज़्यादा ही बड़ा है शायद, इसीलिए। कोई बात नहीं, बट ये बहुत अच्छा एक बेडशीट है तो मैं रख लेती हूँ। जो न्यू फ्लैट में जाऊँगी तब मैं वहाँ पे इसको सेट कर लूँगी। बट अभी जो पुराना वाला है जिसमें इलास्टिसिटी नहीं है वो इस पे फिट हो जाता है, तो उसी को ही मैं यहाँ पे सेट कर देती हूँ। रूम जब क्लीन रहता है और फ्रेश बेडशीट जब सेट होता है ना तो नींद बहुत अच्छी आती है। और मैंने अपना बेडशीट को सेट कर लिया है, बहुत अच्छे से मैंने सेट किया है।
अब बहुत अच्छे से नींद आएगी, फ्रेश फील होगी। अब मुझे बहुत अच्छा लगा। फाइनली मैंने पूरा सात आठ दिन के बाद बेडशीट चेंज कर लिया है। अब भूख लगी है, ब्रेकफास्ट बना लेते हैं। ब्रेकफास्ट में मैं आज बहुत ही हेल्दी सा ब्रेकफास्ट बनाऊंगी। जब से मेरे पास एयर फ्रायर आया है ना, मैं बहुत टेस्टी टेस्टी यमी यमी सा ब्रेकफास्ट बनाती हूँ, टाइम भी नहीं लगता है। और ये चॉपर में सारे जो सब्ज़ी है उसको मैं चॉप कर लेती हूँ। इसमें भी बहुत हद तक मेरा टाइम ना बच जाता है, क्योंकि बहुत ही ईजीली हर एक चीज़ हो जाता है। तो ये चॉपर हर एक घर पे तो होना ही चाहिए। मेरे पास पुराना वाला था तो वो ख़राब हो गया था, तो मैंने नया वाला मीशो से ऑर्डर दिया था। अब मैं मशरूम कट कर रही हूँ। मशरूम हमारे स्किन और हेयर के लिए बहुत अच्छा होता है गाइस। तो कोशिश करना हफ्ते में दो दिन या फिर एक दिन अगर खा सको तो खा लेना, क्योंकि उतना ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं होता है। सारी सब्ज़ी को मैंने कट कर लिया। उसके बाद मैं थोड़ा सा मसाला मतलब प्यारी प्यारी या थोड़ा सा सीजनिंग दे के उसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। यहाँ पे मैंने ओट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है अपना क्वांटिटी के हिसाब से। और यहाँ पे मैं घी यूज़ कर रही हूँ। आप लोगों का अगर घी और ऑयल थोड़ा बहुत यूज़ कर सकते हो। उसके बाद इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। एंड इसके ऊपर में जो मशरूम कट करके रखी थी वो मशरूम को मैं दे दूँगी, क्योंकि ये सुबह सुबह ना बहुत ही हेल्दी एक ब्रेकफास्ट हो जाता है और पूरा पिज़्ज़ा की तरह लगता है। और यहाँ पे मैंने चीज़ ऊपर से दे दिया है। और गाइस बहुत लोगों को लगता है चीज़ खाने से मोटा होता है, ऑफकोर्स होता है, बट सुबह में अगर चीज़ का एक क्यूब खाया जाए तो वो बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। तो आप खा सकते हो, पर थोड़ा खा सकते हो। जो पिज़्ज़ा सेंटर में जो चीज़ मिलता है उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। सो यहाँ पे मैंने दस मिनट के लिए रख दिया है एयर फ्रायर में और मेरा ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है। और ये बहुत ही यम्मी सा ब्रेकफास्ट है, देखने में जितना ये यम्मी लग रहा है खाने में भी उतना ज़्यादा यम्मी है और बहुत ही इजीली बन जाता है। ऐसे ही मैं ऑमलेट बना लेती हूँ, कभी ओट्स बना लेती हूँ, कभी ओट्स का चीला, बहुत सारे चीज़ डिफरेंट डिफरेंट मैं यहाँ पे एयर फ्रायर में बना लेती हूँ। और आजकल तो मैं स्वीट पोटैटो का फ्राइज़ खा रही हूँ, इतना ज़्यादा यम्मी लगता है। मैं आप लोगों के साथ जल्दी ही रेसिपी SHARE करूँगी। उसके साथ मैं यहाँ पे थोड़ा सा केचप ले लिया है ताकि और ज़्यादा टेस्टी लगे। और आजकल मैं चाय नहीं पी रही हूँ, पता नहीं क्यों, बट मैं कॉफ़ी बहुत पी रही हूँ। बहुत गर्मी भी है तो चाय पीने का दिल नहीं करता, पर कॉफ़ी पीना मुझे अच्छा लगता है क्योंकि वनीला फ्लेवर है। और कॉफ़ी पीने से जो मैंने सुबह सुबह नोटिस किया है, मैं बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक और बहुत अच्छा फ्रेश फील करती हूँ। जो कि मैं पहले एक टाइम कॉफ़ी पीती थी जब जिम जाना था तब, पर अब तो मैं मॉर्निंग में पी लेती हूँ। और सुबह सुबह बारिश होना भी शुरू हो गया है और कोलकाता का मौसम देखो कितना ज़्यादा प्यारा और अच्छा हो गया है, एकदम पूरा चिल्ड हो गया है, ठंडी ठंडी हवाएं दे रही है। तो यम्मी सा ब्रेकफास्ट गर्मा गर्म कॉफ़ी के साथ मैं इंजॉय करूँगी।
आप अगर मशरूम, कैप्सिकम, अगर आप कैरेट खा रहे हो या फिर आप उसके साथ बीटरूट दे रहे हो, कुछ भी वेजिटेबल अगर मॉर्निंग में अपने ब्रेकफास्ट में इंक्लूड कर रहे हो ना, तो आप अपने skin care ऑलरेडी 80% कर ले रहे हो। आप इंटरनली अपने आप को हेल्दी एक फूड दे रहे हो जो आपका बॉडी, स्किन, हेयर तीनों के लिए ही बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो सुबह सुबह का जो मील होता है ना, वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है कि हम लोग क्या खा रहे हैं। तो सुबह का ब्रेकफास्ट अपने हाथों से बनाओ, अच्छे से खाओ, कभी भी अपने मम्मी के ऊपर डिपेंड मत रहो, क्योंकि मम्मी आपके घर पे बहुत ज़्यादा काम करती है। तो आप अपने लिए उठो और अपने लिए अपना self love सिर्फ skin care से नहीं होता है गाइस, इंटरनल केयर से भी होता है। तो अच्छे से खाओ, अच्छे से पियो और अपने आप को हेल्दी रखो। आफ्टर ब्रेकफास्ट अब मैं जाऊंगी फ्लैट देखने के लिए, क्योंकि मेरा टाइम फिक्स हो चुका था। और मैं अभी मास्क लगा रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी सी सर्दी जुकाम है, तो किसी और को इन्फेक्शन ना हो जाए, इसलिए मैं मास्क लगा के जा रही हूँ। और आई होप मुझे फ़्लैट मिल जाए। और ये रहा फ्लैट। और इससे पहले मैंने बहुत सारा फ्लैट देखा था जो कि मैंने आप लोगों को शो नहीं किया क्योंकि वो उतना अच्छा नहीं था। ये फ्लैट मुझे काफ़ी पसंद है क्योंकि यहाँ पे सनलाइट भी अच्छा आ रहा है एंड सोसाइटी बहुत अच्छा है, सिक्योरिटी गार्ड बहुत अच्छा है। ये फ्लैट में अभी कलर होना है और अच्छे से वो लोग क्लीन भी कर देगा। जो ऑनर है वो एक लेडी है एंड उन्होंने बोला है वो सारी चीज़ कर देगी। और मेरे पास फर्नीचर मेरा खुद का है तो वो मैं सेट कर लूँगी। सो ये फ़्लैट मैंने डन किया है। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये फ़्लैट मुझे अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पे सनलाइट आएगा तो यूट्यूब का वीडियो बनाने में मुझे हेल्प मिलेगा। और ये रहा टेरेस जो कि बहुत ही बड़ा है, क्लीन है और बहुत ही अच्छा है। सुबह सुबह मैं yoga करती हूँ तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट था कि अच्छा टेरेस वाला ही मुझे फ्लैट मिले जहाँ पे जाके सुकून के साथ मैं yoga कर सकूँ। सो मैंने फ्लैट देख लिया है and now I am happy. Living alone life जितना हैपनिंग लगता है ऊपर ऊपर से दिखने में उतना होता नहीं है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल रहता है। और धूप में बहुत टाइम तक खड़ा रहने की वजह से मेरा सर दुख गया, बहुत ज़्यादा मैं थक गई, इसलिए मैं थोड़ा सो गई। बट मैं अपना स्ट्रेस कभी किसी को नहीं देती हूँ और अपने फैमिली तक तो मैं पहुँचने ही नहीं देती हूँ, कभी किसी को कुछ नहीं बताती हूँ। जो भी मतलब बुरा चीज़ होता है, जो भी स्ट्रेसफुल रहता है वो मेरे तक ही रहता है। जो हैपनिंग वाला साइड रहता है या फिर जो बताने वाला, वही मैं अपने सिर्फ फैमिली को बताती हूँ। और यहाँ पे धूप में घूम घूम के मेरा फेस बहुत ज़्यादा टैन हो गया है, बट इसको क्विक फिक्स करने के लिए मैं एक होम रेमेडी यूज़ करती हूँ जिससे बहुत ही ईजिली टैन रिमूव होता है। बस पाँच मिनट में ये नहाने से पहले कर सकते हो आप, या फिर आप वॉशरूम में जाके भी ये कर सकते हो। इससे आपका टैन बहुत अच्छे से रिमूव हो जाता है, जिसके लिए बहुत ही सिंपल सा हैक है जो किचन में मिलेगा। बट उससे पहले मैंने अपने मैंगो को मैंने भिगो को रख दिया था रात में, तो इसको मैं अभी निकालूंगी। इसका जो एक्सेस जो वाटर है ये पूरा जब पूरा ड्राई हो जाएगा उसके बाद मैं इसको फ्रिज में स्टोर कर दूंगी। उसके बाद अगर मैं खाऊंगी तो पिंपल्स नहीं आएगा। टैन रिमूव के लिए एक मीडियम साइज का टोमेटो लेंगे, उसको अच्छे से क्लीन करके दो कट कर लेंगे। टोमेटो नेचुरल ब्लीच है जो स्किन का टैन रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। उसके बाद हम लोग चावल का आटा थोड़ा सा ले लेंगे। टोमेटो एंड चावल के आटे दोनों बहुत ही क्विकली हमारे स्किन से टैन को रिमूव करता है, क्योंकि टोमेटो एक्सेस ऑयल को रिमूव करता है, रिमूव करता है डेड स्किन को, आपको प्रिवेंट एक्ने को भी रिमूव करता है, आपके स्किन को ब्राइट करता है। आपकी स्किन में अगर कोई इरिटेशन हो रहा है उसको भी आपको बहुत हद तक हेल्प करता है एंड आपको पोर्स को भी टाइट करता है। टोमेटो आपका नेचुरल फेस वॉश भी है। स्किन में जितना भी डर्ट्स डल ऑयल होता है ना उसको डीपली क्लीन करता है, तो ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। राइस फ्लावर आपके स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट और सपल करता है। राइस फ्लावर स्किन को बहुत अच्छे से हेल्दी करता है, स्किन का बैरियर को फंक्शन को इम्प्रूव करता है। राइस फ्लावर से आपकी स्किन का पोर्स को टाइट होता है। राइस फ्लोर एक नेचुरल क्लींजर है, डेड सेल को भी रिमूव करता है, टैन को भी रिमूव करता है। राइस फ्लोर से अगर आपका पिंपल्स में छोटा छोटा जो दाग हो जाता है उसको भी रिमूव करने के लिए, डार्क स्पॉट, पिगमेंटेशन, ये सारी चीज़ को रिमूव करने के लिए हेल्प करता है। पाँच मिनट लगाओ, उसके बाद अपना नहा लो। सिंपल सा हैक है, ज़रूर ट्राई करना। बहुत ज़्यादा गर्मी के कारण स्वेट होता है, जिसके वजह से हेयर बहुत ही इचिंग होता है, हेयर फॉल भी होता है। तो हफ्ते में दो से तीन दिन अपना हेड वॉश ज़रूर करना। एंड मॉर्निंग का रूटीन मेरा बहुत ज़्यादा सिंपल रहता है। कल रात में मैंने ये टोनर अपने हाथ से गिरा दिया था, पता नहीं कैसे मेरा हाथ से इतना ज़ोर से बॉटल गिरा कि ज़मीन में ये इतना ज़ोर से गिरा कि इसका ढक्कन कहीं और जाके गिरा और पूरा निकल गया। जितना टोनर था थोड़ा सा छोड़ के पूरा टोनर मेरा ज़मीन में गिर गया और मुझे रोना आ रहा था कि इतना एक्सपेंसिव है और ये सात समुंदर पार मैंने इसको ऑर्डर दिया था, इसका आने में ही चार महीना लग गया था और सही से मैंने यूज़ भी नहीं किया था। इसका जो दुख है ना एक लड़की ही समझ सकती है, बट क्या करें, मेरा किस्मत में शायद था नहीं इसीलिए। पर चलो जितना है अभी उतना यूज़ करेंगे। बट ये टोनर ना बहुत अच्छा है, आपकी स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करती है।
ये लगाने के बाद आपको और कुछ चीज़ का नीड नहीं होता है। अगर आप चाहो तो आप सीरम लगा सकते हो, अगर नहीं चाहो तो ना लगा सकते हो, क्योंकि टोनर बहुत अच्छे से आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है। सीरम मैं अभी के लिए स्किप कर रही हूँ क्योंकि इसको लगाऊंगी तो बहुत ज़्यादा चिप चिप हो जाएगा और बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा मेरा स्किन। और यहाँ पे मैं डॉट एंड की का मॉइस्चराइजर लगा रही हूँ, बहुत ही लाइट वेट मॉइस्चराइजर है और बहुत ही अच्छा है समर के लिए, मॉर्निंग या फिर नाइट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, बजट फ्रेंडली भी है। ये काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ, इसका दो टब मैंने ख़त्म किया है, तो अच्छा है, आप लोग चाहो तो लगा सकते हो। कुछ और करो ना करो, skin care पे सनस्क्रीन ज़रूर लगाना क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मिंत्रा से जस्ट मुझे पार्सल रिसीव हुआ तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ भी SHARE कर देती हूँ, ताकि आप लोग अगर चाहे तो आप लोग भी बाय कर सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। एक बाथरोब और मैंने एक नाइट सूट फिर से ऑर्डर दिया था, दोनों का क्वालिटी मुझे बहुत अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आज मैं अपना morning routine बहुत दिन बाद SHARE कर रही हूँ। I hope आप लोगों को अच्छा लगा है। एंड ब्लॉग अगर अच्छा लगा है तो आप लोगों को पता है क्या करना है। जो लोग चैनल पे न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, ब्लॉग को LIKE करना, SHARE करना। फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।